नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 24 इयर्स है, यानी एक आध महीने में ये 24 इयर्स कंप्लीट कर लेंगे। इनकी एज इतनी होने के बावजूद इनकी साइनों की वजह से ये सालाना एट, एट डिजिट में अर्निंग कर रहे हैं। वो केवल साइनें देती है, और वो भी आप लोग जो वीडियो कंटिन्यू देख रहे हैं आपको पता होगा। और इतनी बारीक रेखाओं से वो साइनें बनी है, ये तो इनका सहयोग मिला, मुझे आभास हो रहा था, मैंने इनको कहा कि यहाँ पर मेहनत करिए, यहाँ पर पॉसिबल है, और इन्होंने वो मेहनत की और वो साइनें दिखी। जब किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह से धनुषाकार रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। और ये जॉब कर रहे, कोई बिजनेस नहीं कर रहे। पाम स्क्वेरिश भी है और थोड़ा सा रेक्टेंगल भी है, तो सेल्स और मार्केटिंग में ऐसे लोग एक्सपर्ट होते हैं और मेहनती भी भरपूर होते हैं। उंगली का फर्स्ट सिरा अंगूठे का बहुत नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ तथ्यों के साथ अपनी बात रख पाते, और पूरा अंगूठा मांसल है, तो स्ट्रांग पर्सनालिटी होती है व्यक्ति की। इनसे बेटा बनकर मांग लो चाहे उतना दे देंगे, पर बाप बनकर इनसे दस रुपया भी ना ले पाओ, इतनी स्ट्रांग पर्सनालिटी होती है। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना ज़्यादा रहती है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली बहुत बड़ी है तो ये हिम्मती स्वभाव देती है। जेब में पचास हज़ार हो और पचास लाख का रिस्क लेना हो तो आसानी से लेते हैं। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है, तो ये व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इसमें मनी ट्रायंगल इनके हाथ में है तो मनी मैनेजमेंट को छोड़कर ये सारी चीज़ों में ये कमज़ोर होंगे, क्योंकि ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। मुझे ये जानकारी लेनी रह गई कि इनका जन्म विदेश में हुआ है या इंडिया में हुआ है, ये पूछना रह गया। एक खड़ी लाइन और दूसरी, ये जब लाइन होती है और बुध पर्वत एक व्यवस्थित है तो मध्यम सुंदरता होगी इनमें। और जब ये बड़ी लाइन होती है तो कहीं ना कहीं बुढ़ापे में भी इनकम आती रहती है व्यक्ति के जीवन में आसानी से। और बुध पर्वत अच्छे के साथ साथ एक ट्रायंगल बहुत बड़ा बन रहा है, ये इस तरह का ट्रायंगल हो तो ऐसे लोग इनोवेटिव होते हैं, यानी कोई भी वस्तु इनके सामने रखी तो नए रूप से पेश करके दे, सामने आपके सामने रख देंगे। एक और साइन है यहाँ पर स्टार साइन, बहुत छोटी मात्रा में है। ऐसे लोग कोई ना कोई रिसर्च करते ही है अपने जीवन में। जब यहाँ पर स्टार होता है तो ये क्लियर कट यहाँ पर स्टार है, एक यहाँ पर भी है, ये देखिए यहाँ ये लोग कोई ना कोई रिसर्च अपने जीवन में करते हैं। और दोनों प्लस पॉइंट है, ट्रायंगल भी है और स्टार भी है। यहाँ पर स्टार बनते बनते रह गया, ये इस तरह से लाइन जा रही है जो ऊपर से काट रही है, एक ही बिंदु पर तीनों लाइनें नहीं काट रही, नहीं तो यहाँ पर भी ये स्टार होता था। पर इनको ईश्वर ने साइनें अच्छी दी है, एक एक करके उन साइनों पर चलते हैं। सबसे पहले ये साइन, ये इनको बहुत अच्छी ग्रोथ देगी, बहुत अच्छी। ये यहाँ से निकली लाइन और ये चलकर ऐसे जा रही है, और यहाँ से एक लाइन निकली और यहाँ पर घूमकर ऐसे जा रही है। ये जो साइन है इनको हंड्रेड परसेंट ह्यूज लेवल की सफलता जीवन में देने वाली है। आप सोचिए, व्यक्ति 24 की एज में एट डिजिट का पेमेंट ले रहा है और वो भी जॉब कर रहा है, बिजनेस नहीं कर रहा। एक ये साइन है और दो साइन है इनके हाथ में है, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर भी है। ये इनको जमीनों का बेनिफिट दिलाएगी ये साइन। एक और साइन है इनके हाथ में, वो यहाँ पर है। ये यहाँ से लाइन निकली और ऐसे घुमाव लेकर ऐसे घूम रही। व्यक्ति के हाथ में तीन तीन चार चार अच्छी साइनें हैं। ये काफ़ी ग्रोथ अपने जीवन में प्राप्त करेंगे।
शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता पता ही नहीं होता। और एक जुपिटर की ओर जाने वाली रेखा भी बनी हुई है। ये चार बेनिफिट दिलाती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का व्यक्ति करता है। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि ये एक इस तरह का फॉर्मेशन भी बन रहा है। ये स्क्वायर साइन होगी तो इनका मल्टी सिटी का भी काम भविष्य में होगा, यानी इंटरनेशनल लेवल का काम। और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह व्यक्ति अपने जीवन में रहता है। एक ट्रायंगल भी बना हुआ है, ये व्यक्ति के मन की इच्छा पूरी करवाता है। जुपिटर माउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, व्यवस्थित जुपिटर माउंट है। और ये जो फोर्क बनता है हृदय रेखा पर, तो ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये जब लाइनें रहती है तो व्यक्ति मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट होते हैं। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारी वस्तुएं व्यक्ति को मिलती है। अंदरूनी मंगल एकदम बढ़िया है, तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति के जीवन में काफ़ी अच्छी पाई जाती है। बाहरी मंगल पर भी देखिए ये फोर्क बन रहा है। अगर ये फोर्क ना हो, अगर हमारी देखने में कोई गलती हो, 99% तो ये फोर्क है, तो ऐसे लोग बहुत शार्प होते हैं, माइंड बहुत शार्प, ज़्यादा शार्प होता है निर्णय लेने में। और बाहरी मंगल अच्छा ही है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। ऐसे कोई इनके हाथ में बहुत बड़े संकट तो है ही नहीं। एक क्रॉस, ये जो साइन है ये व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग देती है। हमेशा जीवन में डर लगता है, आज मैं जहाँ पर हूँ उससे नीचे गिर गया तो इस तरह की फीलिंग आती है। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। एक मनी ट्रायंगल भी है, जो न भी हो तो कोई खास नहीं फ़र्क पड़ता, पर है ज़रूर। और हाथ थोड़ा सा टिल्टेड है तो वो हिसाब से चंद्र पर्वत इतना अच्छा नहीं लग रहा, पर चंद्र पर्वत अच्छा है। पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, विदेश से संबंध आता है। चाहे ये जिस देश में रह रहे वहाँ पर भी जन्म लिया होगा तो नेचुरली इंडिया से संबंध रहेगा ही, और इंडिया में जन्म लिया होगा तो विदेश से संबंध है ही।
अच्छे परचेसर भी बनाती है। तो चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है इनका, और शुक्र पर्वत भी काफ़ी। और ये ये रेखाएं व्यक्ति को यात्राएं भरपूर कराती है। ये जब फोर्क बनते हैं ऐसे, व्यक्ति के जीवन में यात्राएं भरपूर रहती है। शुक्र पर्वत भी एकदम व्यवस्थित है, तो कपड़े अच्छे पहनना, अच्छी तरह रहना, लग्जरी लाइफ का शौक और उसे पूरा भी करते। हाँ, यहाँ पर ये जो हृदय रेखा है ये पूरी घुमाव ले रही है, तो ऐसे लोग प्यार का प्रदर्शन करना पसंद करते हैं, भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते हैं, भावुक होते हैं ये लोग। इनका लोग यूज जरूर लेते हैं क्योंकि ये लोग भावुक होते हैं, ये भी देखा गया। पर बहुत अच्छे स्वभाव के होते, यानी एक तरह के देवदूत होते, सबका भला करना ये इनकी सोच रहती है। और थोड़ी सी जुपिटर की ओर टच कर रही है तो एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत हाई रहता है इनका, सिस्टम से चलने वाले लोग होते हैं। बाकी हृदय रेखा उत्तम है, कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये लाइन माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है, और ये लाइन फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन में गैप है, ये जब गैप होता है तो व्यक्ति जिद्दी होता है, किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता, जिद्दी स्वभाव होता है, अपने मन के मालिक होते हैं। पर परिवार को ज़रूरत पड़ी तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते हैं, और जैसे ज़रूरत पूरी हुई वहाँ से निकल जाएंगे। और माइंड लाइन काफ़ी उत्तम तरीके से आगे बढ़ रही है। और ये अगर पैरेलल लाइन होगी तो ऐसे लोगों को नींद से रिलेटेड इशू होता है, पर 99% ये फोर्क है। अगर ये फोर्क नहीं होगा तो अगर पैरेलल लाइन होगी तो नींद से रिलेटेड इशू इनको जीवन में आएंगे। बाकी माइंड लाइन काफ़ी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं। जीवन रेखा भी उत्तम है। अभी ये 24 साल के है, पर एक राहु रेखा इनको आएगी, ये आएगी लगभग 27 के आसपास। और उसके पहले भी एक छोटी सी रेखा ने काटा था, या तो ये ऐसे जा रही है, ये अगर ऐसे जाएगी तो ये रिलेशन कराती है, और ये काटती होगी तो ये लगभग 25 के आसपास छोटी सी 2-3 महीने की कोई तकलीफ आएगी, नहीं तो कोई रिलेशन आएगा जीवन में। अब यहाँ की इतनी साफ लाइन नहीं दिख रही, ये लाइन ऐसे जाकर घूम रही है या ये लाइन टच की है। अगर ये टच की होगी तो कोई ना कोई रिलेशन में पहले ही आ चुके होंगे, ये अभी वर्तमान में किसी के साथ रिलेशन में होंगे।
और ये 25 के आसपास एक छोटा सा कट लगेगा इनको, हल्का सा। एक 27 के आसपास कट लगेगा और ये 28 में ये रेखा इनकी मैरिज कराएगी। उसके बाद 34 में एक राहु रेखा आएगी। ये दो रेखाएँ इस पीरियड में इनको परेशान करेगी, तो कोई ना कोई बाधा आएगी इनको 34 के आसपास। और ये लाइन वापस कोई रिलेशन कराएगी। उसके बाद 43 के आसपास भी रिलेशन दिख रहा है। अगर ये लाइन 99.99% रिलेशन है। जनरली अंग्रेज लोगों के हाथों में इस तरह की लाइनें होती है। फिर 45 में बहुत बड़ा ऑफशूट है। फिर 48 में एक राहु रेखा काट रही है, 50 में एक राहु रेखा काट रही है, बहुत बड़ी बड़ी तो नहीं है। 53 में है राहु रेखा और 55 में, और 59 में एक बहुत बड़ा ऑफशूट है। उसके बाद छोटी सी 60 में है और एक छोटी सी 62 में। उसके बाद कोई राहु रेखा नहीं है, कोई नहीं है। तो जीवन में ज़्यादा कोई तकलीफें लिखी नहीं है, पर इतने रिलेशन कहीं ना कहीं भारतीय पुरुष के हाथ में कम पाए जाते हैं, अंग्रेजों के हाथ में पाए जाते हैं। और जुपिटर माउंट भी अच्छा है, कोई तकलीफ वाला काम नहीं है कि मैं कहूँ कि मैरिज लाइफ डिस्टर्ब रहे, ऐसी भी कोई संकेत है नहीं। अब चलते इनके रेखाओं की ओर। तो बहुत ज़्यादा कट तो कहीं नहीं है, केवल ये एक कट है इनके जीवन में जो इनको आर्थिक नुकसान देगा। ये 40 के आसपास, 39-40 के आसपास इनको आर्थिक नुकसान जाएगा। उसके बाद देखें तो ऐसे कोई हैवी कट नहीं है। ये यहाँ पर ये कट है 52 के आसपास, यहाँ पर 50 के आसपास और ये 48 के आसपास। ये एक ही लाइन इनको कट देगी, बाकी कोई खास मेजर कट नहीं है। ये तो बहुत मामूली रेखा से कट हो रहा है और अप टू एंड तक रेखा उत्तम तरीके से चल रही है। और यहाँ पर देखें तो इनकम के साधन और बढ़ते जाएंगे जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी। ये लगभग एक और लाइन डेवलप होगी 42 43 के आसपास, ये 44 45 के आसपास डेवलप होगी मल्टीपल इनकम के। और ये सारी लाइनें इन्वेस्टमेंट से जो अर्निंग होती है उसकी शो हो रही है। अब इनके कट बताता हूँ, धन रेखा कैसे चल रही है उस पर चलते हैं।
पूरे हाथ में केवल ये जो पीरियड होगा अप टू यहाँ तक, ये कम ग्रोथ वाला रहेगा। 34 से लेकर 38 तक ये पीरियड कम ग्रोथ वाला रहेगा और ये एक कट लगेगा, वो जो मैं पहले ही बता चुका हूँ 39 या 40 में। उसके अलावा कोई टेंस वाला हाथ नहीं है ज़्यादा, कोई रेखा है बहुत ज़्यादा ख़राब चल रही है ऐसी नहीं है। सारी रेखाओं में थ्रेड है और उत्तम तरीके की रेखा है। बस ये केवल यहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रोथ कम नहीं होगा, पर कहीं ना कहीं एक्सपेंस लेवल बढ़ जाएगा। ये अप टू यहाँ तक बस। थोड़ा लोगों का सहयोग कम मिलेगा, अनवांटेड एक्सपेंस आएगा, इनकम में कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमजोरी आएगी इतने पीरियड में। इसके अलावा पूरे जीवन में कोई ऐसी तकलीफों वाली स्थितियाँ नहीं है। और ये देखिए, ये सारी लाइनें, ये भी लाइन टच कर रही है। अगर ये लाइन जो मैंने बताई 36 में लव वाली, ये अगर ये काटती होगी तो इसे राहु रेखा पकड़ना। केवल आप अपने लेवल पर देख लेना, 99% नहीं, इस यहाँ पर कट करती हुई दिख रही है इस फोटोग्राफ में। ये लाइन यहाँ टच कर रही होगी और रुक जाती होगी तो ये रिलेशन लाइन है, और उसके पहले भी रुक गई होगी तो राहु रेखा है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।